नमस्कार, Acharya Salil चैनल में आपका स्वागत है। आज फिर एक फॉलोअर के सवाल का उत्तर देने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। मेरे फॉलोअर का ये कहना है कि क्या मोदी जी 2024 में दोबारा प्राइम मिनिस्टर बनेंगे? आपको ध्यान होगा कि मैंने बताया था कि मोदी जी का एक लंबा Rajyoga है और उस Rajyoga को वो एंजॉय करेंगे। मैं आज आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जब भी व्यक्ति का Rajyoga होता है या कोई भी अच्छा योग होता है तो परिवार में व्यक्तियों की कुंडली उनको सपोर्ट करती है। यहाँ पे मोदी जी की कुंडली में मैंने अक्सर बोला है कि उनकी माँ का आशीर्वाद उनके साथ और कहीं ना कहीं माँ की जो ग्रह हैं वो उनको सपोर्ट करते हैं, जिसके कारण आज वो इस सत्ता के उच्च शिखर में बैठे हुए हैं। ये माँ का एक आशीर्वाद है, ब्लेसिंग्स है, या हम कहेंगे कि ग्रहों का आपस में कनेक्शन है। सवाल ये है कि क्या मोदी जी 2024 में दोबारा प्रधानमंत्री बनेंगे? थोड़ा वक्त है क्योंकि ग्रहों की स्थिति काफ़ी बदलेगी। 2022 में शनि राशि परिवर्तन करेगा, गुरु 2024 तक कई राशियां बदलेगा, लेकिन 2022 जो है वो बहुत ही परिवर्तन का साल रहेगा। मैंने अक्सर बोला है कि 2022-2023 देश में एक अराजकता पैदा करेगा। अराजकता का कारण क्या होगा मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, कई वीडियो में बताया है, और सरकार उनसे कैसे निपटती है वो देखने वाली बात है। लेकिन 2022 में जो यूपी का चुनाव होगा वो 2024 का दिशा निर्धारण करेगा लोकसभा चुनाव की तरफ। मैंने कुछ समय पहले एक वीडियो में बताया था कि योगी जी को बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी चुनाव जीतने में, क्योंकि उत्तर प्रदेश की कई जन्मपत्रियां मेरे पास आई हैं जहाँ पे ग्रहों की जो स्थिति है वो थोड़ा सा Rajyoga में डिस्टर्बेंस ला रही है। आप लोग कहेंगे कि आचार्य जी आपने कहा था कि योगी जी दोबारा मुख्यमंत्री बनेंगे। बिल्कुल मैंने कहा था और आज भी मैं उस पर, उस अपने शब्दों पे अड़ा हुआ हूँ कि उनके Rajyoga में डिस्टर्बेंस है, लेकिन एक हंग असेंबली के वो मुख्यमंत्री बनेंगे या कैसा होगा ये मैं आपको बताऊंगा जब चुनाव डिक्लेयर होंगे। यहाँ पे मोदी जी के बारे में चर्चा कर रहा हूँ क्योंकि 2022 बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरे फॉलोअर का क्वेश्चन बहुत अच्छा है, उस क्वेश्चन का रिप्लाई देने के लिए मैंने Amit Shah जी की कुंडली देखी और भी कई बीजेपी के नेताओं की कुंडली देखी। मुझे ऐसा लगता है कि यदि उत्तर प्रदेश में कुछ भी गलत होता है, चुनाव के अप्रत्याशित रिजल्ट आते हैं, तो अमित शाह जी की जो कुंडली है, जो कि एक 2022 में एक ज़बरदस्त पावरफुल हो रही है, मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं ऐसा हो सकता है कि राष्ट्रपति चुनाव भी है 2022 में, तो मोदी जी राष्ट्रपति बन जाएं अगले पाँच सालों के लिए और सत्ता का हस्तांतरण अपने किसी विश्वस्त को दें, जिससे सरकार आगे चलती रहे। ये मेरी एक कैलकुलेशन है और ये भी मेरे फॉलोअर्स की सलाह पे मैंने ये कुंडली देखी है। और मैं अप, अपने फॉलोअर्स को बताना चाहूँगा कि जो अमित शाह जी की कुंडली है उसमें गुरु की महादशा जून 2022 से शुरू हो रही है, जिसमें उनको खासतौर से मार्च के बाद से, मार्च 2022 के बाद से कुंडली में थोड़ा सा पावर आ रहा है, जो उनको जाके रिजल्ट मिल सकता है जुलाई 2022 में। प्रेसिडेंट का चुनाव भी वहीं पे है। अभी मैं पिछले डेढ़ महीने से कोई वीडियो नहीं बना रहा था, लेकिन कैबिनेट में रिसफल हुआ। मैं समझता हूँ कि ये जो कैबिनेट का रिसफल का जो टाइम था वो गलत था मेरे हिसाब से। कहीं ना कहीं जाके कुछ समय के बाद एक और रिसफल होगा जहाँ पे जो पुराने लोग गए हैं उनको वापस लाया जाएगा, कुछ ऐसा कुछ होगा, क्योंकि ये रिसफल जो है ये बहुत ज़्यादा अप्रत्याशित परिणाम नहीं देने वाला। क्या योगी जी आगे प्रधानमंत्री बनेंगे? मेरा मानना है कि केतु की महादशा चल रही है, केतु बारहवें घर में बैठा हुआ है योगी जी की कुंडली में। ये केतु मेरे दृष्टिकोण के हिसाब से प्रधानमंत्री पद तक तो मुझे नहीं लगता पहुंचाएगा। बाकी लोगों के मैं नाम नहीं डिस्क्लोज कर सकता क्योंकि कुंडली पर रिसर्च चल रहा है, लेकिन फिर भी मैं ये कहना चाहूँगा कि यदि हम योगी जी वर्सेस अमित शाह को लाएं कि इन दोनों में से आगे कौन सा प्रधानमंत्री बनेगा, तो मैं समझता हूँ कि आगे चल के जो चांसेस होंगे, यदि मोदी जी राष्ट्रपति बनते हैं तो मैं समझता हूँ अमित शाह भारत के अगले प्रधानमंत्री हो सकते हैं। वो वक्त बताएगा कि 2024 में क्या वो चुनाव जिता सकते हैं। ये सब एक रहस्य है, अब इसके बारे में कुछ कहना बहुत मुश्किल है। हमें 2022 तक का इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि 2022 में बहुत बड़ा परिवर्तन होने जा रहा है और ये सब जो होगा वो यूपी के चुनाव के बाद होगा। तो मैं तो यूपी के चुनाव तक का इंतज़ार करूंगा कि क्या होता है, क्योंकि यूपी का चुनाव आसान नहीं है। वैसे भी कोविड का समय है, 2022 ख़राब है, 2023 भी ख़राब है। तो ये जो शनि गुरु का गोचर है और जो उथल पुथल मची हुई है, इसमें इस बीच में उत्तर प्रदेश का चुनाव, मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहूँगा कि आपकी बात में कुछ दम है। एस्ट्रोलॉजिकली मैंने चेक किया है, हो सकता है कि मोदी जी राष्ट्रपति बन जाए और प्रधानमंत्री अपने किसी विश्वस्त आदमी को देके राष्ट्रपति के पद को सुशोभित करें। हो सकता है, कॉम्बिनेशन है, क्योंकि मोदी जी की कुंडली प्लस अमित शाह जी की कुंडली में कहीं ना कहीं कुछ परिवर्तन दिख रहा है। तो ये देखने वाली बात है कि क्या एक प्रधानमंत्री राष्ट्रपति बनेगा, ये एक वक्त बताएगा। मैं बार बार बोलता जा रहा हूँ कि वक्त अच्छा नहीं है, अब देखना है कि आगे क्या होगा। मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूँ कि अभी मैं करीबन चार कुंडलियों पे काम कर रहा हूँ जो भविष्य में प्रधानमंत्री पद पे पहुँचेंगे, इस देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। समय परिवर्तनशील होता है, वक्त के साथ साथ लोगों के भाग्य भी जगते हैं। वक्त बताएगा। हम 2022 का इंतज़ार करते हैं, ख़ासतौर से यूपी चुनाव का, वहाँ से रास्ता साफ होगा। मैं आप लोग के सामने यूपी चुनाव को लेके फिर आऊँगा एक बार फरवरी जनवरी 2022 में। नमस्कार।